Hello everyone, welcome to Magnet Brains Competition. मैं शांतनु आपका reasoning मेंटोर स्वागत करता हूं आपका इस सेशन में। उम्मीद करता हूं कि आप अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म करते लेके चल रहे हैं, प्रैक्टिस आपकी प्रॉपर चल रही है, सेशंस आप हमारे पूरे देख रहे हैं और सेशन से काफ़ी कुछ सीख भी रहे हैं। कैसा आपको फील हो रहा है अपनी तैयारियों को लेके ज़रूर बताइएगा मुझे, और तैयारियों में कोई कमी होगी तो भी बताइएगा, हम और हमारी टीम बिल्कुल तैयार है। आज का जो सेशन मैं आपके सामने लेके आया हूं वो सेशन किसका होने वाला है भाई? आरआरबी, पीओ या क्लर्क में तय मानिए कि ऑर्डर एंड रैंकिंग का कंपैरिजन वाला क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा और जिससे दो, तीन या चार क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं। तो उन्हीं के लिए स्पेशल एक सेशन लेके आया हूं जो पूरी तरह से कंप्लीटली बेस्ड है किस पर, आरआरबी पीओ क्लर्क के एग्जाम्स के ऊपर। ठीक है, चलने से पहले आपको मैं बता दूं कि हम अभी Magnet Brains की बात कर रहे हैं तो Magnet Brains एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको फ्री एजुकेशन देता है हंड्रेड परसेंट बिना किसी चार्ज के। सब कुछ फ्री होता है, सारी प्रिपरेशन हम आपकी फ्री कराते हैं, तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। हम आपसे ऐसा बिल्कुल नहीं कहते कि आप हमारे लिए एक सेशन देखिए, बाकी पेड कोर्सेस हमारे आपके लिए अवेलेबल हैं, कंप्लीटली फ्री है। तो हमारा उद्देश्य ये है कि आपका सिलेक्शन कराएं और कहीं ना कहीं आपका सपना जो सरकारी जॉब का है वो पूरा करके दे दें। तो चलने से पहले फिर से एक बार कहूंगा कि अगर आप मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और जितना ज़्यादा हो सेशन को शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपके इस छोटे से प्रयास से बहुत सारी चीज़ें बदल सकती है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी को। आज का सेशन हमारा जो होगा वो कंप्लीटली बेस्ड होगा रैंकिंग के कंपैरिजन वाले क्वेश्चन पे। बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है, ध्यान से देखिएगा। जो मुझे लगता है कि आपके एग्जाम में आपको स्कोर कराएगा उसके लिए स्पेशली मैं सेशन लेके आया हूं। आपको लगता है कि कोई टॉपिक ऐसा जो आपको नहीं बन रहा, आप कमेंट में मुझे जरूर बताइए, उस पर एक प्रॉपर वीडियो में लेके जरूर आऊंगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, जरा ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को और इस क्वेश्चन को बनाने की कोशिश करिए। जितना ज्यादा हो सके क्वेश्चन को आप बनाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आपको बना के दो तीन क्वेश्चन सॉल्व कर लेना है। तो कंपैरिजन के लिए स्पेसिफिक मैं आपको तरीका बताऊंगा, तो वीडियो को जरा पॉज करिए और बनाने की कोशिश करिए, इसका आंसर क्या आ जाएगा। छह लोग हैं भाई, सारा, तरुण, उमा, प्रिया, रीता और काव्या। इनका अलग अलग वेट है, जरूरी नहीं कि इसी क्रम में हो, कोई एक बंदा है जो काव्या से हैवी है, भारी है। तो चलो जरा इनको बनाने की कोशिश करते हैं भाई। जितने लोग हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं मैं कि जितने भी लोग हैं उनसे एक कम का डायग्राम बना दो भाई, एक कम का। छह लोग हैं तो छह का डायग्राम बनाओ, मतलब पांच का, तो वन टू थ्री फोर और फाइव। याद रखिएगा जितने लोग होंगे उससे एक कम का डायग्राम आपको बनाना है। तो ऑब्वियस सी बात है पांच का बना दिया। सबसे पहले क्या बोला गया कि only one person is heavier than Kavya. Kavya से केवल एक ही व्यक्ति जो है वो क्या है, भारी है। इसका मतलब क्या निकला, अगर काव्या से केवल एक व्यक्ति भारी है मतलब बाकी सारे क्या होंगे, हल्के होंगे। तो इसका मतलब काव्या जो है वो यहां पे आ जाएगी, काव्या यहां आ गई, काव्या से केवल एक ही बंदा भारी है। अच्छा आगे देखो जरा से, यहां पे मैं काव्या को एक काम करता हूं, के लिख देता हूं, सिर्फ के।
काव्या से केवल एक ही बंदा भारी। भाई याद रखना जितने लोग होंगे उससे एक कम का डायग्राम बनाएंगे। सात है तो छह बना दो, पांच है तो चार बना दो, और क्वेश्चन को पढ़ लो यहाँ पे। आगे क्या बोला गया, जो सारा है वो हल्की है किससे, रीता से। ठीक है, मैं लिख लेता हूं यहाँ पे, रीता से हल्की है सारा, तो रीता ऑब्वियस सी बात है उससे हैवी होगी, भारी होगी, लेकिन सारा रीता से तो हल्की है। एंड एंड मतलब किसकी बात हो रही है, सारा की। यही सारा हैवियर देन किससे है, तरुण से। सारा किससे भारी है, तरुण से, तो तरुण यहां आ जाएगा। सारा रीता से हल्की है लेकिन तरुण से भारी है। ठीक, ये बन गया हमारा यहाँ पे। आगे क्या बोला गया, Tarun who is not the lightest, मतलब तरुण जो है वो सबसे लास्ट में नहीं आने वाला। ठीक है, ये भी कंफर्म हो गया, मतलब तरुण के बाद एक बंदा कोई और आने वाला है, मतलब एक और कोई आ जाएगा, तरुण लास्ट में नहीं आएगा। अच्छा, उसके बाद क्या बोला गया, the one who is the second lightest is 42 KG। भाई जो सेकंड लाइटेस्ट है वो 42 केजी का है, तो चलो यहां पे हमने 42 केजी कर दिया। Got it. आगे देखो क्या बोला गया, the weight of Uma is less than 70 KG। चलो भाई उमा का वजन 70 से कम होगा, 70 से कम में कौन है, उमा है। ठीक है, सॉरी, उमा का जो वजन है ना वो 70 से कम होगा, 70 से कम होगा, मतलब 70 ज्यादा है, उमा उससे कम में आ जाएगी। ठीक है, आगे बोला गया the one who is second heaviest is 82 KG। भाई 82 केजी ये हो जाएगा। ठीक है, मुझे लग रहा है मैंने एक लाइन को स्किप करी है, वो ये है, Rita is lighter than Kavya. भाई रीता जो है काव्या से हल्की है, तो देखो रीता यहां पे आ जाएगी, फिर काव्या से हल्की है तो रीता यहीं आएगी, ऑब्वियसली बात है कोई रीता को यहां कर नहीं सकते, तरुण लास्ट में आएगा नहीं, रीता यहां पे आ गई, एस यहां पे और टी यहां पे, और उमा जो है वो 70 किलो से कम की है, तो उमा डेफिनेटली बीच में तो कहीं आ नहीं रही, तो उमा की जगह लास्ट में हो जाएगी, और बची कौन, प्रिया, वो सबसे आगे आ जाएगी। तो आप नोटिस करेंगे ये क्वेश्चन आपने बहुत आराम से बना दिया, सब कुछ कंडीशन के अकॉर्डिंग अरेंज हो गया। बस अब आपने एक बार अरेंज किया तो क्वेश्चन सॉल्व कर लो जल्दी से। क्वेश्चन सॉल्व करें अगर, देखो जरा सा, तरुण से कितने लोग भारी हैं, तरुण से कितने भारी हैं, 1 2 3 4, चार लोग जो हैं वो तरुण से भारी हैं, तो more than 3 is the right answer. बड़े आराम से आपने निकाल दिया इसमें। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, सारा से कितने लोग हल्के हैं भाई, कितने लोग सारा से हल्के हैं, तो दो ही लोग हैं सारा से हल्के, तो इसका आंसर आ जाएगा 2, दो लोग हैं जो सारा से प्रॉपर हल्के। ठीक है, आपको समझ में आया? याद रखना एक या दो क्वेश्चन आपसे एग्जामिनर पूछेगा और आपको उसको बताना पड़ेगा। चलिए जरा ये वाला क्वेश्चन ट्राई कीजिए, वीडियो को पॉज करिए, बनाने की कोशिश करिए। इस बार छह लोग हैं तो ऑब्वियस सी बात है पांच का डायग्राम बनेगा। चलो बनाते हैं, उम्मीद है कि आपने बनाया होगा और आपका आंसर जरा मैच करिएगा। छह लोग हैं, ऑब्वियस सी बात है छह लोगों में क्या बोला गया है, अलग अलग इनका वेट है। ठीक है, तो पांच का डायग्राम बनाए, 1 2 3 4 5, पांच का डायग्राम बन गया। अच्छा, उसके बाद क्या बोला गया, जो सी है वो भारी है किससे? एफ से। C is heavier than F, इसका मतलब सी जो है वो भारी होगा अगर एफ से तो ऐसे हो जाएगा, C is heavier than F हो जाएगा। अच्छा आगे बोला गया E is the only lighter than, अच्छा E is only lighter than one person. इस लाइन का मतलब क्या होगा कि ई केवल एक व्यक्ति से ही हल्का है, मतलब ई सबसे क्या है, भारी होगा, बाकी एक से ही हल्का होगा, तो एक बंदे से ही हल्का ई है, बाकियों से भारी हो जाएगा। ठीक है, आगे क्या बोला गया, A is heavier than D. भाई ए को हर हाल में डी से भारी बनाओ, ए भारी है किससे, डी से। A is heavier than D. F is heavier than D, मतलब एफ भी भारी है किससे, डी से। ये लो भाई यहां पे आ जाएगा ये ए, देखो एफ के बाद भी आ सकता है और पहले भी आ सकता है। अच्छा आगे देखो बी जो है वो ए से भारी है, तो ए से भारी तो बी होने वाला है। लो भाई बी ए से भारी है, ठीक है। आगे जरा देखो यहाँ पे, आ, आगे देखो यहाँ पे क्या बोला, the number of people heavier than A is same as lighter than C, मतलब ए से जितने लोग भारी हैं सी से उतने लोग हल्के हैं। तो इसका मतलब आपको ऐसा क्यों नहीं लग रहा कि ए जो है उसमें यही आएगा, ए से जितने लोग भारी हैं सी से उतने लोग हल्के हैं, ऐसा हो सकता है क्या? पॉसिबिलिटीज है। ऐसा भी हो सकता है कि ए इधर आ जाए तो ए से कितने लोग भारी हो गए, तीन, तो सी को यहां कर दे तो एक दो तीन, ऐसा भी हो सकता है कि ए और सी अपनी जगह चेंज कर लें। लेकिन जरा ध्यान से देखो, क्वेश्चन को आगे पढ़ के चलते हैं, आगे जरा पढ़ के चलते हैं कि ए जो है लेकिन हर हाल में सी से भारी होगा, उन्होंने ये बात को बोल दिया। तो अब मैं कंफर्म हूं कि ए यहीं आएगा, सी वहां जाएगा। अब जरा सोचो, सी के बाद मुझे एफ और डी तो चाहिए ही चाहिए, सी के बाद मुझे एफ और डी चाहिए चाहिए, तो एफ और डी की जगह तो फिक्स हो गई, एफ और डी की जगह क्या हो गई भाई, फिक्स हो गई यहां पे, एफ और डी की जगह फिक्स हो गई। और अगर एफ और डी की जगह फिक्स हो चुकी है तो एक ही नाम बचा है, वो कौन होगा, बी। और नोटिस करो बी ए से भी भारी है और ये बी डी से भी भारी है, और डी से कौन भारी है, सी और एफ भी भारी है, और हर हाल में ई जो है वो सेकंड पे आने वाला है। तो सारी कंडीशन के अकॉर्डिंग हमारा क्वेश्चन अरेंज हो चुका है। अब आपसे याद रखना कि क्वेश्चन कोई भी पूछेगा आप आसानी से उसका आंसर दे सकते हैं। देखो इनको बनाने की सबसे बेस्ट टेक्निक है, जितने लोग हों उससे एक कम का डायग्राम बनाओ और क्वेश्चन सॉल्व करो। देखो इसमें क्वेश्चन क्या पूछा गया, कितने लोग ए से हल्के हैं भाई, तो ए से हल्के वन टू थ्री, तीन लोग ए से हल्के हैं, ठीक है। आपसे एक या दो क्वेश्चन पूछा जाएगा और आप इसको बना लोगे। अगला क्वेश्चन देखो भाई, सबसे हल्का कौन है, तो सबसे हल्का कौन दिख रहा है इसमें, डी है। सबसे जो हल्का है वो कौन है भाई, इसमें डी हो जाएगा। Got it. चलिए तो याद रखना ये क्वेश्चन की सबसे अच्छी खास बात होती है कि एक बार आप बनाओगे ना तो आपसे क्वेश्चन बनेगा। एक और ट्राई करो जरा जल्दी से, देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन और ट्राई करो। इस बार कितने लोग हैं, छह लोग हैं। ये छह लोग जो हैं एक स्ट्रेट लाइन में खड़े हैं, इनके अकॉर्डिंग के हाइट के अकॉर्डिंग, ठीक है, हाइट के हिसाब से अरेंज करना है। तो इस बार छह हैं तो आप कितने का डायग्राम बनाओगे, पांच का डायग्राम बनाओगे। गॉट इट गाइस, बनाओ जरा जल्दी से।
तो बनाओ जरा इसका डायग्राम कैसे बनेगा, पांच का बनाते हैं जरा सा, एक दो तीन चार और पांच, ये बन गया। सबसे पहले क्या बोला गया है, no two person are of the same height, मतलब ठीक है ये तो सही है। जो C is one centi, one seventy centimetre tall, चलो ठीक है, सी का हमको बता दिया गया भाई कितना सेंटीमीटर टॉल है। अच्छा आगे क्या बोला गया, D is not the tallest person, चलो ठीक है, डी सबसे आगे नहीं आने वाला, डी जो है वो सबसे टॉलेस्ट नहीं है भाई, डी जो है वो सबसे टॉलेस्ट नहीं है। अच्छा F is shorter than A, F A से छोटा है, एफ को हर हाल में ए से छोटा करना है, तो ए से छोटा तो भाई ये हो जाएगा, ठीक है, F is shorter than A. आगे बोला गया हु, हु मतलब किसकी बात हो रही भाई, ए की बात हो रही, याद रखना हु मतलब सेकंड पर्सन, ए की बात हो रही है, यानी ए जो है वो सी से छोटा है। चलो भाई सी से छोटा कौन हो गया, ए, सी बड़ा हो गया ए से, ठीक है। आगे देखो सी एंड डी बोला गया, अच्छा अच्छा अच्छा, सी और डी से भी छोटा है, तो सी और डी ऑब्लिक कर दे रहा हूं, सी और डी से ए छोटा हो गया और ए के बाद कौन आएगा, एफ आ जाएगा। Only two person are taller than E, इस लाइन से काफी राहत मिलती है भाई कि केवल दो ही व्यक्ति ऐसे हैं जो ई से लंबे हैं। तो अगर ई से लंबे केवल दो व्यक्ति हैं तो ई अगर यहां आ गया तो एक और दो यहां आ जाएंगे, क्योंकि दो बंदे हैं ई से लंबे, ऐसा बोला गया। बट, बट क्या बोला गया आगे यहाँ पे, केवल दो बंदे ई से लंबे, लेकिन क्या उनमें कोई सी नहीं है, मतलब ई से लंबे जो दो लोग हैं उनमें सी यहां नहीं आना चाहिए। अगर सी यहां नहीं आएगा तो ऑब्वियस सी बात है ई के बाद कहीं सी आएगा, तो अगर सी को यहां रखूंगा तो ए और एफ तो यहां आ ही जाएगा। अब बचा कौन, डी, तो डी यहां रखना पड़ेगा क्योंकि डी टॉलेस्ट नहीं आ रहा, और अगर डी टॉलेस्ट नहीं आ रहा तो जो नाम बच गया वो यहां आ जाएगा। तो क्या बच गया नाम बेटा, बी बच गया, A B C D E और एफ, ये बन गया सिंपल। और आपको पता है कि सी की हाइट कितनी भाई, 170 सेंटीमीटर, तो सी 170 पे आ गया, ठीक है। डी सबसे टॉलेस्ट में नहीं आएगा भाई, ऑब्वियस सी बात है, ई जो है उससे केवल दो बंदे लंबे हैं, लेकिन याद रखना उन दो बंदों में सी नहीं है, और तुमको पता है सी ए से लंबा है, एफ से लंबा है, और यही जो ए और एफ से लंबा डी भी है, तो यहाँ ई तो फिक्स हो गया, तो ऑब्वियस सी बात है डी यहाँ आ जाएगा क्योंकि डी टॉलेस्ट में नहीं आने वाला। तो क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया। जब एक बार सॉल्व हो गया तो देखो इस बार के एग्जाम में मुझे ऐसा पूरा का पूरा आसार है कि इससे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, किससे, आपके कंपैरिजन वाले से। अब जरा देखो यहाँ पे क्या बोला गया, अगर लेफ्ट से राइट इन्हीं सीक्वेंस को अरेंज किया जाए अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, ठीक है, जरा अरेंज करो कि सारे के सारे लेटर्स को देखो ना, if all the persons are rearranged alphabetically from left to right, चलो कर लेते हैं, कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहां ए आएगा, बी सी डी ई और एफ, ठीक है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में इनको अरेंज कर लो। तो क्या बोला गया, तो कौन है जिसकी पोजीशन चेंज नहीं होगी, जो अभी भी अपनी पोजीशन पे दिखाई देगा? तो आप नोटिस करो एक एफ दिखाई दे रहा है जो अपनी पोजीशन पे, बाकी देखो सब चेंज हो चुके हैं। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? F is the right answer, F is the right answer. Got it? बहुत आसान सी बात है जिसको आप अच्छे से परफॉर्म कर सकते हो। और, और इसमें देखें कोई क्वेश्चन है क्या? हाँ जी, एक क्वेश्चन और आपको दिया गया, इसको मैं हटा देता हूं यहां से। एक क्वेश्चन और दिया गया, इसको भी हटा देते हैं यहाँ पे। अगला क्वेश्चन क्या गया है कि अगर इफ ए की जो लंबाई है वो 163 सेंटीमीटर, चलो भाई ए की लंबाई जो है वो 163 सेंटीमीटर, ठीक है, चलो भाई, then what could be the height of E? तो ई की लंबाई कितनी हो सकती? तो ई की लंबाई डेफिनेटली 170 से ज्यादा ही होने वाली, और अगर 170 से ज्यादा करेंगे तो 160 नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, 1 नहीं होता, ये तो बचा क्या 171। तो इसकी जो पॉसिबल हाइट हो सकती है वो 171 सेंटीमीटर। गेटिंग माय पॉइंट? बहुत आसान सी बात है और बहुत आसानी से इसको करना भी है। सम-, समझ में आई बात आपको? चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब एक और ट्राई कीजिए जरा क्वेश्चन। देखो सब आपको बारी बारी से मैं क्वेश्चंस लेके आ रहा हूं और लेवल भी ऐसे ही रहेगा, बहुत हाई फाई लेवल नहीं रहेगा, स्टैंडर्ड लेवल के क्वेश्चन नॉर्मल यही मिलेंगे आपको, और ये अपने आप में इतने लेवल में प्रीलिम्स में पूछा जाता है भाई, और उसके बाद इससे एक, दो या तीन क्वेश्चन तक पूछे जाएंगे। वीडियो को पॉज करके जरा इस क्वेश्चन को बनाने की कोशिश करिए। इस बार कितने लोग हैं? सात लोग हैं, तो कितने का डायग्राम बनाओगे? छह का। ट्राई करो जरा इसको, ट्राई करो जल्दी से, ट्राई करो, ट्राई करो जल्दी से। इसमें क्या बोला गया? सात लोग हैं, इनके नाम आपको दे दिए गए हैं, इनकी अलग-अलग हाइट है, लेकिन जरूरी नहीं कि ये इसी क्रम में दिखाई दें, ठीक है। चलो जरा बनाते हैं, सात है तो छह का बना दो डायग्राम यहाँ पे। One two three four five six, कितने हो गए भाई? छह लोग हो गए यहाँ पे। सबसे पहले देखो क्या बोला गया, छह का डायग्राम बना दिया। सबसे पहले क्या बोला गया कि जो ओनली, ये ओनली वर्ड ना बड़ा ही कह सकते हैं कि अमृत होता है ऐसे क्वेश्चंस में, इससे क्वेश्चन में कंफर्म रिलेशन बन के आ जाता है। Only two people are shorter than C, मतलब सी से केवल दो ही व्यक्ति हैं जो छोटे हैं। अगर सी से केवल दो व्यक्ति छोटे हैं तो ये कंफर्म हो जाता है, एक डायग्राम कंफर्म आ जाएगा कि सी से केवल दो बंदे छोटे हैं, मतलब बाकी सारे के सारे क्या हैं भाई, सी से बड़े हैं। आगे बोला गया as many people are taller than C, मतलब सी से जितने लोग लंबे हैं ना उतने ही जी से छोटे हैं। तो सी से लंबे कितने लोग आ रहे हैं? दो, तो जी से छोटे भी, सी से लंबे कितने आ रहे हैं? वन टू थ्री फोर, तो जी से छोटे भी कितने आएंगे? चार। तो इसका मतलब बेटा जी यहीं कहीं होगा, तो एक दो तीन चार। देखो सी से जितने लंबे हो गए जी से लोग उतने छोटे हो चुके हैं, ठीक है भाई। आगे जरा पढ़ लेते हैं, इसमें आगे पढ़ लेते हैं। बी जो है वो टॉलर देन किससे? एफ से है। चलो ठीक है, इसको लिख लो कि बी जो है वो लंबा है किससे भाई? एफ से, ठीक है, बी लंबा है एफ से, लेकिन यही बी किससे छोटा है भाई? ए से छोटा है। यही जो बी है वो ए से छोटा है।
ठीक है, आगे बोला गया D is shorter than E, जो डी है वो ई से छोटा है। चलो ठीक है, ए से, सॉरी जो डी है वो ई से छोटा है ना, तो ई से छोटा है कौन, डी। अलग से लिख लिया मैंने इसको, कुछ तो हिंट मिलेगा। ए जो है वो सबसे लंबा नहीं होना चाहिए, चलो भाई ठीक है, ए जो है वो टॉलेस्ट नहीं होगा, ए जो है वो सबसे लंबा व्यक्ति नहीं होगा। आगे बोला गया F is not the shortest person, F सबसे छोटा नहीं होगा, तो इसका मतलब एफ के बाद कोई ना कोई होने वाला है। अच्छा आगे जरा देखो, इसमें height of the third tallest person is 90 KG, तो इसका मतलब जी की जो हाइट है ना वो 90 केजी नहीं सेंटीमीटर है, सॉरी सेंटीमीटर। जो थर्ड टॉलेस्ट बंदा है उसकी जो हाइट है वो 90 सेंटीमीटर है, तो ये यहाँ पे बन के आ चुका है। और कोई लाइन मैंने छोड़ी तो नहीं इसमें? नहीं सर। अब एक काम करें, इसको अरेंज करने की कोशिश करते हैं। हमको पता है ए सबसे आगे नहीं आएगा, तो ए को मैं यहां अगर रखूंगा तो यहां पे बी आ जाएगा और बी के बाद एफ तो यहां आ जाएगा। लो भाई ये तो फिक्स हो गया, ये कहानी हमारी फिक्स हो गई, ठीक है। ए सबसे हाइट पे नहीं आ सकता लंबे में, तो यहां आ जाएगा, और एफ सबसे छोटा नहीं हो सकता। अब ये दो बचे हैं तो ऑब्वियस सी बात है ई टॉप पे आ जाएगा और डी जो है वो बॉटम पे आ जाएगा, ठीक है। ई हाइट में सबसे लंबा और डी सबसे छोटा हो जाएगा। That's it, picture clear हो चुकी है भाई साहब, पिक्चर क्लियर हो चुकी है। अब जरा देखो इसमें क्वेश्चन कुछ पूछा गया क्या, एफ से कितने बंदे लंबे हैं यार, एफ से कितने लंबे हैं, तो one two three four five, answer is five. और ऑप्शन में फाइव है क्या? जी हाँ, ऑप्शन में फोर, ऑप्शन नंबर फोर जो है इसका फाइव हो जाएगा। बस बनाने की देरी है, जितना अच्छे से आप बनाओगे उतना अच्छे से आप इसको प्रॉपर परफॉर्म कर पाओगे, ठीक है। ये आपका बन के आ चुका है। नेक्स्ट जरा कर लें आगे। अगर सॉरी यहां पे क्वेश्चन और था इससे, अगर सी की हाइट जो है वो 69 सेंटीमीटर है, सी की हाइट अगर 69 सेंटीमीटर है भाई, तो आपसे पूछा गया बी की पॉसिबल हाइट क्या हो सकती है, बी की। तो ऑब्वियस सी बात है बी की जो पॉसिबल हाइट होगी 69 से ज्यादा होगी और 90 से कम होगी। 69 से ज्यादा और 90 से कम तो 82 ही तो बचा भाई, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं। 69 से ज्यादा होना चाहिए और 90 से कम होना चाहिए, तो 82 centimetre should be the right answer. और याद रखिएगा आपको एग्जाम अगर क्वालिफाई करना है तो ऐसे क्वेश्चन को अंडर एस्टिमेट बिल्कुल मत करना और बना के ही चलोगे आप। चलिए एक और ट्राई करते हैं जरा सा, एक क्वेश्चन और देखिए जरा, इसको वीडियो को पॉज करिए, बनाने की कोशिश करिए। सात लोग हैं, शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करने जाते हैं, उनके सभी का अलग अलग वजन है। कंपैरिजन वाले क्वेश्चन को टारगेट करा मैंने, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और कंपैरिजन वाली कहानी बात करें ऑर्डर एंड रैंकिंग की, तो सबसे ज्यादा प्रीशियस आज के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं मैं तो आप याद रखना जितने भी एग्जाम देने वाले हो इस साल आप, ये सेक्शन सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, क्योंकि इससे दो तीन क्वेश्चन प्रीलिम्स में आने ही आने। तो सात लोग हैं भाई, इनके नाम अलग अलग दे दिए गए हैं। चलो एक काम करें, सात है तो क्या होगा, छह का डायग्राम बनाएंगे, चलो बनाते हैं। तो one two three four five और सिक्स, ये आपने छह का डायग्राम बना दिया। The first very first line of this question is जो Q का वजन है भाई वो T से हल्का है, चलो बना लेते हैं। जो Q का वजन है वो किससे हल्का है, T से, लेकिन E से ज्यादा है, तो इसको अलग से लिखें, जो ना समझ में आए अलग से, कि जो Q का वजन है वो T से हल्का है लेकिन किससे ज्यादा है भाई, Q E से ज्यादा है, ऑब्वियस सी बात है E से ज्यादा है। अच्छा, E का वजन जो है वो W से ज्यादा है, किसका वजन, E का वजन ज्यादा है किससे, W से, तो W से कम में होगा। अच्छा, लेकिन क्या बोला गया, यही E जो है वो Y से हल्का होने वाला है, ठीक है, तो मैं यहां अलग से लिखूंगा Y से हल्का है E, ठीक है, Y से हल्का E हो जाएगा। अच्छा आगे देखो, not more than two people are heavy heavier than Y, मतलब Y से ना दो से ज्यादा लोग क्या हैं, हैवी नहीं होंगे। क्वेश्चन समझिएगा, not more than two person या people are heavy than Y, यानी Y से जो हैवी में दो से ज्यादा लोग नहीं होंगे, मतलब या तो दो हो जाएंगे Y से हैवी या दो से कम, ठीक है। चलो भाई ये देख लिया हमने। अच्छा, U का जो वजन है ना वो R से ज्यादा है, ठीक है, U का वजन ज्यादा है किससे भाई, R से। चलो ये लिख लिया मैंने, U का वजन R से ज्यादा है, हुज, हुज मतलब R की बात हो रही है, R का वजन जो है वो W से कम है, तो इसका मतलब W से कम होने वाला है कौन, R। सब लिखते चलो, कुछ ना कुछ तो मिलेगा। आगे जरा देखो यहाँ पे क्या बोला गया, अच्छा क्वेश्चन है भाई, not more than one person weight is less than U's weight, मतलब क्या बोला गया, not more than one person weight is less than U's weight, मतलब क्या बोला गया को यहां पे साफ साफ बोला गया कि एक से अधिक व्यक्तियों का भार यू के भार से कम नहीं होगा। देखो हिंदी में क्या बोला गया, एक से अधिक व्यक्तियों का भार यू के भार से कम नहीं, मतलब क्या बोला गया, जो यू है ना, जो यू है, not more than one person weight is less than U का वेट, ठीक है, यानी यू से आगे एक से ज्यादा लोग नहीं होने वाले, ठीक है, छोड़ दो। आगे पढ़ते हैं, ई जो है उसका वजन ऑब्वियस सी बात है वाई से हल्का है, तो वाई से हल्का ई हो जाएगा। अच्छा ये लाइन ऊपर भी कहीं बोली गई थी ना, ई का वजन, अच्छा हाँ ये देखो यहां ऊपर बोली गई थी, ठीक है। ई जो है वो लाइटर है वाई से, क्यू का जो वजन है वो ऑब्वियस सी बात है not less than Y, U का जो वजन है, क्यू का वजन है is not less than Y, मतलब वाई से कम नहीं है, तो क्यू जो है वो वाई के ऊपर होने वाला है। तो इसका मतलब एक बात तो तय हो जाएगी, ये जो लाइन हम पढ़ रहे थे यू के वजन के लिए, कि यू का जो वेट है ना वो क्या होगा, आर से ज्यादा है, और इसके पहले अगर जाएंगे तो ये लाइन थी कि not more than one person is U से कम में भाई बोला गया है कि एक से ज्यादा लोग नहीं होंगे, ठीक है, छोड़ो उसको, इस लाइन को छोड़ो। एक काम करेंगे, सबसे आगे अगर टी को करा हमने, टी के बाद क्यू आएगा, क्योंकि क्यू ऑब्वियस सी बात है वाई से भारी है। देखो यहाँ पे बोला गया है, क्या बोला गया है इसमें कि जो E is lighter than Y और Q का वजन जो है वो क्या है, Y से हल्का नहीं है, मतलब Y से ज्यादा है। तो Q अगर Y से ज्यादा होगा तो Q यहाँ जाएगा, Y यहाँ जाएगा। और उसके बाद आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पे कौन रखूंगा मैं, E को। E के बाद फिर कौन आ जाएगा, W आ जाएगा, क्योंकि W से हल्का R है तो इसका मतलब यहाँ पे U आ जाएगा और यहाँ पे कौन आ जाएगा, R आ जाएगा। तो जो, जो लाइन बोली गई थी इसमें, जो कौन सी लाइन बोली गई थी कि नॉट मोर देन, ये वाली, not more than one person is weight is less than U, ठीक है, कि यू से हल्का एक से ज्यादा लोग नहीं हो सकते, या तो एक लोग यू से हल्के होंगे या एक से कम होंगे। तो यहाँ पे एक आ रहा, मुझे आर दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। तो जरा क्वेश्चन को पढ़ लें, सारी कंडीशन के हिसाब से क्या हमने चीजें अरेंज कर दी हैं। अगर सारी कंडीशन के हिसाब से चीजें अरेंज हो गई हैं तो आपका क्वेश्चन ऑलमोस्ट डन होने की कगार पे आ चुका है। आपका जो क्वेश्चन है वो डन होने की कगार पे आ चुका है, ठीक है। एक बार जरा पढ़ लो उस पर। क्यू का वजन जो है वो टी से हल्का है, ठीक है, क्यू का वजन टी से हल्का है, ठीक है, लेकिन यही जो क्यू है वो ई से भारी है, ठीक है। तो ये क्यू किससे भारी है, ई से भारी है, ठीक है। आगे बोला गया ई का जो वेट है ना वो डब्ल्यू से ज्यादा है, ई का वेट किससे ज्यादा है, डब्ल्यू से ज्यादा है, ठीक है। उसके बाद लेकिन यही ई वाई से कम है, वो भी सही है। Not more than two person are heavier than Y, Y से दो से ज्यादा लोग हैवी नहीं, मतलब ऑब्वियस सी बात है दो हो जाएंगे। आगे देखो, आगे बोला गया यू का जो वजन है वो आर से ज्यादा है, यू का वजन आर से ज्यादा है और आर का जो वजन है वो डब्ल्यू से कम होगा, ठीक है। और not more than one person is weight less than U का वेट, यू के वेट से कम एक से ज्यादा लोग नहीं है, और ई जो है वो वाई से हल्का है, ठीक है। और क्यू का वजन जो है वो वाई से क्या है, हल्का नहीं है, मतलब ज्यादा हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आपका डन हो चुका है। अब इससे क्वेश्चन जरा बनाने की कोशिश करते हैं कि अगर डब्ल्यू का वेट 49 केजी है, अगर डब्ल्यू का वेट 49 केजी है तो तीसरे सबसे भारी व्यक्ति का वजन यहाँ पे क्या दिया गया है, अच्छा थर्ड हैवीएस्ट का वजन कितना है बेटा, 55 है। थर्ड हैवीएस्ट कितना है, 55 पे है। तो आपसे क्या पूछा गया, ई का पॉसिबल वेट, तो 55 से कम 49 से ज्यादा, 55 से कम और 49 से ज्यादा की अगर बात करूं मैं तो 55 से कम होगा 49 से ज्यादा होगा, तो मुझे ये दिखाई दे रहा है 55 से कम और 49 से ज्यादा, तो इसका मतलब आंसर क्या आएगा इसका 53। देखो 55 से कम भी है 49 से ज्यादा भी है, तो आसानी के साथ इसका आंसर आपका आ चुका है। तो इस क्वेश्चन को आपने आसानी के साथ सॉल्व कर दिया। चलिए नेक्स्ट पे आ जाइए। दसवां क्वेश्चन क्या बोला गया, इसी से रिलेट करते हुए बेटा दसवां क्वेश्चन क्या बोला गया कि अगर मान लो, अगर मान लो एक कंडीशन दे दी गई, इसमें कंडीशन क्या दी गई कि if there is one person, one more person H whose weight is more than E but less than Q, मतलब उसने बोला कि एक बंदा और इसमें इन्वॉल्व कर लो, एक पर्सन इसमें और इन्वॉल्व कर लो जो कि ई से तो भारी हो, एक पर्सन और इन्वॉल्व करो जो कि ई से भारी हो और क्यू से हल्का हो। ऐसे अगर कर लेंगे तो बताइए how many people go to shopping mall between H and U. तो एच और यू के बीच में कितने लोग शॉपिंग में जा सकते हैं? तो अगर देखा जाए वाई की जगह पे अगर यहाँ एच रखें, ऐसा भी हो सकता है वाई का जिक्र किया नहीं गया, तो वाई या तो एच से बड़ा होगा या तो एच से छोटा होगा अकॉर्डिंग टू कंडीशंस। तो अगर वाई को इंक्लूड ना करें तो एच और यू के बीच में बोला गया कितने लोग शॉपिंग मॉल में जाते हैं, तो एच और यू के बीच में एक और दो लोग जाएंगे, ठीक है। और अगर वाई को इंक्लूड कर लें, अगर वाई को भी इंक्लूड कर लें तो जाहिर सी बात है क्यू एच, अब देखो इसमें वाई के बाद कहीं एच लगा दे, यहां पे एच लगा दे, तो भाई ऑब्वियस सी बात है, तो फिर यहां पे क्या बोला गया था, तो एच और यू के बीच में कितने लोग शॉपिंग मॉल में जाएंगे, जरा सोचो, इसका दो केस बन जाएगा। एच ई से बड़ा होगा, क्यू से छोटा होगा, एक केस अगर बनेगा ये वाला, तो इस केस के हिसाब से आप नोटिस करोगे, इस केस के हिसाब से एच और ई के बीच में, सॉरी एच और यू के बीच में कितने लोग जाएंगे, तो अगर एच को मैं वाई की जगह पे रखूंगा तो एच और यू के बीच में दो लोग जाएंगे। लेकिन अगर वाई को भी इंक्लूड करके लेके चलूं मैं, एच को वाई के मतलब पहले कर दूं मैं, तो कितने लोग जाएंगे, तीन लोग जाएंगे। मान लो अगर इसका डायग्राम मैं बनाऊं, दो पॉसिबल डायग्राम, तो एक ऐसे बना सकता हूं, एच के बाद टी के बाद क्यू, क्यू के बाद वाई, वाई के बाद एच, फिर ई, फिर डब्ल्यू, फिर you, are को छोड़ दो। तो देखो यहाँ पे एच और यू के बीच में कितने लोग जा रहे हैं भाई, दो लोग जा रहे हैं। और दूसरा जो पॉसिबल डायग्राम मैं आपको बता रहा हूं वो ये कह रहा हूं कि टी के बाद क्यू करें, क्यू के बाद यहां पे एच करें, फिर वाई करें, और उसके बाद ई करें, डब्ल्यू करें और फिर यू करें। तो आप देखो कि एच और यू के बीच में कितने लोग जा रहे हैं भाई, तीन लोग जा रहे हैं, क्योंकि वाई का तो जिक्र किया नहीं गया। तो इसका आंसर आएगा या तो दो जाएंगे या तो तीन जाएंगे, ठीक है ना। इसका आंसर आएगा या तो दो या तो तीन। अच्छा क्वेश्चन था और आपने इसको बहुत ही अच्छे तरीके से सॉल्व कर लिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक बार आप सॉल्यूशन चाहें तो इसका लिख लीजिए, सॉल्यूशन चाहें तो प्रॉपर इसका आप लिख लीजिएगा, ठीक है ना। और कोई क्वेश्चन है क्या इसमें? हाँ, चौथा सबसे भारी व्यक्ति कौन है भाई? सबसे भारी, दूसरा सबसे भारी, तीसरा और चौथा। चौथे पे कौन आएगा? ई आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा ई, ठीक है। जो फोर्थ हैवीएस्ट पर्सन है वो कौन हो जाएगा इसमें? ई हो जाएगा, ठीक है। और कोई क्वेश्चन तो नहीं इसमें, ठीक है। और कोई क्वेश्चन यहाँ पे एक दिया गया, जरा वो भी देख लो, यहाँ पे हटा देता हूं उसको मैं, ये चीज हटा देता हूं, ठीक है। क्या बोला गया है? अच्छा ये तो हो गया ना, ये वाला क्वेश्चन हो गया, ठीक है। इसका आंसर या तो दो आएगा या तो तीन आएगा, ये क्वेश्चन हमने अरेंज कर लिया था, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट आगे देख लेते हैं इसमें। अगला क्वेश्चन जरा यहाँ ट्राई करो, इस क्वेश्चन को ट्राई करो। ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन होगा और इसको आप बनाइए, जरा बनाने की कोशिश करिए, वीडियो को पॉज करिए, बनाने की कोशिश करिए। यहाँ पे आठ लोग हैं, इनकी अलग अलग एज है भाई, और एज के रिस्पेक्ट में इनको बड़ा या छोटा इनके फॉर्म में अरेंज करना है। देखिए जरा वीडियो को पॉज करके बनाने की कोशिश करिए।
जल्दी बनाइए इसको, ठीक है। देखिए जरा मैं इसको बना के दिखाता हूं। पहले काम करते हैं, इसके लिए एक प्रॉपर एक पेज लेते हैं। आठ लोग हैं, देखो इन आठों की अलग अलग क्या दी गई है एज, और एज शुरू हुई है तीस से लेकर पैंसठ के बीच में, और उसमें भी क्या बोला गया आपको कि अलग अलग डिफरेंस के साथ आई है, ठीक है। तो मैं इनका आप करता हूं, इनको मैं अलग से लिख लेता हूं। चलिए जरा एज लिख लेते हैं, बड़े से छोटे में सिक्सटी फाइव से शुरू करते हैं यहाँ पे, ठीक है। Sixty five, sixty, fifty five, fifty, forty five, forty, thirty five और थर्टी। ये देखो मैंने लिख लिया। बस इनको पढ़ो और इसको बनाने की कोशिश करो। जरा क्वेश्चन देख लें इसका, जरा एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं इसमें, ठीक है। क्वेश्चन क्या है इसका देख लीजिए जरा सा, क्वेश्चन ध्यान से देखिए। पहली लाइन क्या बोली गई इसमें, देखिए भाई अब यहां पे क्या बोला गया कि आपको इनको मैंने एजेस तो अरेंज कर दिए पूरे पूरे, अब करना कुछ नहीं है, बस इनको अरेंज करके बताना कि कौन किस एज में आने का फिट बैठेगा, ठीक है भाई। तो जरा फर्स्ट लाइन पढ़ लेते हैं, इसकी फर्स्ट लाइन क्या बोली गई। जो Z नाम का इंसान है ना, Z, वो ना तो सबसे छोटा है ना ही सबसे बड़ा है। जरा सोचो, अगर Z सबसे छोटा भी नहीं है सबसे बड़ा भी नहीं, तो उसको मैं क्या लिखूंगा कि भाई Z ना तो पैंसठ का है और ना ही तीस का है, ना तो सबसे बड़ा होगा ना ही सबसे छोटा हो जाएगा, ठीक है भाई। ये देख लेते हैं इसमें आगे देखो, इसमें क्या बोला गया, जो C और Q हैं ना तो दूसरे सबसे छोटे हैं ना ही दूसरे सबसे बड़े हैं। तो C और Q जो हैं, ऐसे लिख सकता हूं मैं कि C और Q ना तो बेटा साठ के होंगे और ना ही पैंतीस के, ना तो दूसरे सबसे छोटे हैं ना ही दूसरे सबसे बड़े हैं। तो ये साठ और ये पैंतीस, ठीक है। उसके बाद देखो क्या बोला गया, X जो है वो किसी भी कीमत पर पैंसठ का नहीं होने वाला, ठीक है। इस लाइन को भी लिख लेते हैं भाई कि X कहीं भी हो जाए लेकिन 65 का नहीं होने वाला, ठीक है। उसके बाद जरा आगे पढ़ लो, आगे क्या बोला गया इसमें कि जो Z है वो B से बड़ा है, Z is older than B, मतलब Z बड़ा होने वाला है B से, तो ठीक है भाई Z बड़ा होगा B से, जहां भी होगा अरेंज कर लेंगे। देखो इसकी सबसे खास बात है कि जो चीज नहीं बनती ना उसको हमेशा अलग से लिखा जाता है, अगर आप अलग से लिखेंगे तो आप बहुत ही परफेक्टली जा रहे हैं, ठीक है। आगे देखो क्या बोला गया इसमें, जो C और Q है वो A से ओल्डर है, ठीक है। इसको लिख लो, C और Q जो है वो बड़े हैं भाई किससे, A से। आगे जरा पढ़ लेते हैं इसमें, C और Q A से बड़े हैं, लेकिन यही C और Q जो है वो यंगर देन Y से हैं। ये C और Q जो है वो A से तो बड़े हैं लेकिन ये C और Q Y से छोटे हैं, तो Y इन दोनों से बड़ा होगा और Y A से भी बड़ा होगा, ठीक है। आगे पढ़ लेते हैं, Y हु मतलब किसकी बात हो रही है, Y की जो Y है वो B और P से छोटा है, ठीक है भाई। तो Y जो छोटा है किससे, बी से और पी से। देखो यहाँ पे बनते जा रहा है क्वेश्चन आपका, बी और पी से वाई छोटा है। आगे बोला गया A is not the youngest person. अच्छा भाई, ए अगर सबसे छोटा नहीं है तो उम्मीद है कि ए के इधर भी कोई ना कोई होने वाला है, ए अगर सबसे छोटा नहीं है तो। और लास्ट में देखो कोई ना कोई हिंट तो मिलती है आपको क्वेश्चन करने में जब आप क्वेश्चन करते हो तो। फिर लास्ट में क्या बोला गया कि age of Q is 20 year less than the person who is oldest. सोचो जो क्यू की उम्र है 20 वर्ष कम है उस व्यक्ति से जो सबसे क्या है उम्र में सबसे बड़ा है, ठीक है। तो उम्र में जो सबसे बड़ा वो पैंसठ का है भाई, पैंसठ से 20 साल माइनस करो तो मिलता क्या है 45। तो क्यू की उम्र 45 हो जाएगी और ये आपका हिंट है, ये आपका क्लू है इस क्वेश्चन को बनाने में। तो क्यू जो है वो 45 का हो गया और अगर क्यू 45 का हो गया तो क्यू के ऊपर देखो जगह कितनी खाली है, वन टू थ्री फोर, चार की जगह खाली है। जरा देखो क्यू के ऊपर कितने लोग हैं, अगर सी को इंक्लूड करें तो, तो एक दो तीन चार, चार हो गए। लेकिन एक बात और नोटिस करना, इस बी से बड़ा कौन है, जेड है, तो जेड भी तो आ जाएगा। तो क्यू के ऊपर चार से ज्यादा लोग आ जाएंगे, पांच हो जाएंगे। तो इसका मतलब एक बात तय हो गई कि जो क्यू है वो सी से नीचे, क्यू जो है उससे नीचे कौन है, सी, और सी ए से बड़ा है। तो मैं ऐसा कर सकता हूं कि क्यू के बाद सी आएगा, सी के बाद ए, ए भाई यहां पे क्यों आएगा, ए के नीचे कोई एक होने वाला है क्योंकि ए सबसे छोटा नहीं है। तो ये बन गया। अब क्यू के ऊपर वाई तो होना तय, तो यहां वाई आ चुका है। अब वाई के ऊपर बी आएगा या पी आएगा? अब जरा सोचो, अगर मान लो मैं वाई के ऊपर यहां पे कर लेता हूं पी को, तो पी के बाद डेफिनेटली बी आएगा और बी से बड़ा कौन आएगा, जेड आएगा। लेकिन जब ऐसे आपने किया तो आप नोटिस करो जेड पैंसठ का नहीं हो सकता, तो इसका मतलब वाई के ऊपर पी नहीं आने वाला, फिर वाई के ऊपर पी नहीं आने वाला, तो वाई के ऊपर कौन आएगा, बी आ जाएगा, और बी से बड़ा कौन है, जेड, और सबसे ऊपर जो आएगा वो कौन आ जाएगा, पी आ जाएगा। वाई से ऊपर बी आ गया और बी से आपको पता है कौन बड़ा है, जेड। जेड सबसे टॉप पे जा नहीं सकता, तो बचा कौन, पी, तो पी आ जाएगा, क्योंकि पी जो है वो कहीं ना कहीं वाई से बड़ा होगा। तो एक नाम जो बचा है वो एक्स का, वो यहां आ जाएगा। देखो क्वेश्चन आपका सॉल्व हो चुका है, बन चुका है। अब जरा देखो इसी तरह से आपको अप्रोच करना है, डेटा जो ना बने अलग से लिखते जाओ और यहाँ पे इसको सॉल्व कर दो। जरा देखें इसमें क्वेश्चन क्या पूछा गया इसमें, जरा इसमें क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन आपका क्या है भाई, देखो जरा, अगर इसका क्वेश्चन देख लेते हैं तो पूछा गया है कि इस ग्रुप में सबसे छोटा व्यक्ति कौन है। तो आपको सबको पता है कि इस ग्रुप का सबसे छोटा व्यक्ति कौन है, एक्स। आंसर आ गया, तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा एक्स। तो आपका आंसर क्या लगाएंगे आप, ऑप्शन नंबर ए। और ऐसे ही एक नहीं दो तीन चार क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं और आप उनको आसानी के साथ रिप्लाई दे सकते हैं। I think समझ में आ गया आप लोगों को। तो I wish आपको सेशन आज का समझ में आया होगा, आपके सेशन में आपने बहुत एंजॉय किया होगा, क्योंकि आज जो हमने पढ़ा है ये आपके तय मानो एग्जाम में आएगा, इस साल ही किसी न किसी एग्जाम में आएगा, RRB PO clerk में भी आ सकता है, पूरी उम्मीद है, और आगे जो आपके एग्जाम्स आने वाले हैं उनमें भी आ सकता है। तो प्लीज आप इसको अच्छे से पढ़िएगा, कोई डाउट हो, कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट में मुझे बताइएगा, और आपको सेशन अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है। चलने से पहले आपको बताऊं मैं कि आप हमारे इस वीडियो को हमारे ऑफिशियल जो आपका वेबसाइट है ऑफिशियली जो ऐप है वहाँ से भी देख सकते हैं। ऑफिशियली वेबसाइट पे जाने के लिए आपको गूगल पे जाके सिर्फ Magnet Brains डॉट कॉम डालना पड़ेगा। लिंक जो आएगा उसको क्लिक करिए, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, अपने कोर्स को चुनना है। नीचे आप जाएंगे तो नीचे आपको स्क्रॉल करके मिल जाएगा बैंक और एसएससी। तो अगर आप बैंक को चुनते हैं तो बैंक में जितने भी एग्जाम्स होते हैं सारे आपको मिल जाएंगे। जिस भी एग्जाम का पढ़ना है आप उसको क्लिक करिए। मान लीजिए IBPS PO आपने करा क्लिक, जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने पूरा पेज खुल के आएगा इस तरह से। आपके इसके जितने भी कोर्स के अंदर जो भी हमारी सुविधाएं, ये याद रखिएगा सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये जितना भी कुछ आपको हम दे रहे हैं ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप बिल्कुल फील फ्री हैं इनको पढ़ने के लिए, तैयारी करने के लिए। तो आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ फुल कोर्स पे जाना है। जैसे ही आप फुल कोर्स पे जाते हैं, आप यहाँ पे कुछ इस तरह का हमारा इंटरफेस आएगा, मतलब हमारा सेशन जो शुरू हो जाएगा, वीडियो प्रॉपर आपको मिल जाएंगी। आप वीडियो को देखिए, आप उसको लाइक और शेयर ज़रूर करिए। और सबसे बड़ी बात, अगर आपको वहाँ पे वीडियो वाला खत्म हो गया या वो टॉपिक खत्म हो गया, आप यहीं से नेक्स्ट करके अगले वीडियो पे जा सकते हैं। समझ में आई बात? बहुत ही सिंपल सी बात है और I wish आपको इसको बहुत मजा आया होगा समझने में, करने में। तो प्रैक्टिस करिएगा, क्योंकि practice makes a man perfect. और याद रखना, एक सीट आपकी सिलेक्शन की आपको पक्की करनी है। हम आपके साथ हैं, कोई चार्ज आपसे लेंगे नहीं, सिर्फ आपको अच्छे से पढ़ाएंगे। मुद्दा सिर्फ हमारा ये है कि आप सेलेक्ट हो जाओ। हमारा ये कह सकते हैं कि एक विशेष है कि आप सेलेक्ट हो जाओ मेहनत करके। और Magnet Brains जो आपको ये 100% फ्री सुविधा दे रहा है, इस सुविधा को प्रॉपर लाभ उठाइए और अपनी सिलेक्शन की एक सीट पक्की कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में एक और धमाकेदार सेशन के साथ। तब तक बने रहें और प्रैक्टिस करते रहें। Thank you so much guys and जय हिंद।